दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे SSC GD भर्ती 2023-24 के बारे में। आप सबको पता ही है SSC GD की भर्ती बहुत ही जल्द होने वाली है, क्योंकि सीआरपीएफ में एक लाख तीस हज़ार कांस्टेबल जीडी के पद खाली पड़े हुए हैं। जिनको नहीं पता उनको बता दूं, सीआईएसएफ, बीएसएफ, सीआरपीएफ और आईटीबीपी, असम राइफल, एसएसबी, इन सब की जो कांस्टेबल जीडी की पोस्ट होती है, इसकी जो भर्ती होती है जो एसएससी की तरफ से होती है, SSC GD की तरफ से ली जाती है। तो जो एक लाख तीस हज़ार पद खाली पड़े हुए हैं, जे भी SSC GD की तरफ से ही भर्ती ली जाएगी। तो आप सबको पता ही है लगभग सीआरपीएफ में ही एक लाख तीस हज़ार पद खाली हैं, तो सीआईएसएफ में भी कुछ खाली होंगे, बीएसएफ में भी कुछ खाली होंगे, आईटीबीपी में भी खाली होंगे, एसएसबी में भी खाली होंगे, तो वो असम राइफल में भी खाली होंगे। तो काफ़ी पद आने वाले हैं SSC GD में। कब आएंगे? 2023 में आएंगे या तो 24 में आएंगे, इस वीडियो में बताएंगे। दोस्तों मैं आप सबको बता दूं, काफ़ी भर्ती आने वाली है, काफ़ी पोस्ट आने वाली है। अगर आपने तैयारी शुरू नहीं किया तो कर दो मेरे भाई, कब करोगे? आप सबको बता दूं एसएससी में सिलेक्शन लेनी है, लगभग छः सात महीने की तैयारी होनी चाहिए। लगभग लड़के दो दो तीन तीन साल तैयारी करते हैं, फिर कहीं जाके सिलेक्शन होती है। पोस्ट तो काफ़ी आने वाली है, सिलेक्शन के लिए तैयारी करनी पड़ेगी। तैयारी कहाँ से करनी है वो बता देता हूँ पहले, उसके बाद ये बताऊंगा कि कब तक आपकी पोस्ट आने वाली है। तैयारी आपको करनी है चक्षु पब्लिकेशन की बुक से। SSC GD 2023-24 की नई बुक है, ये स्टडी गाइड है। इस स्टडी गाइड में आपको फुल टॉपिक वाइज मटेरियल मिलेगा, थ्योरी वाइज मटेरियल मिलेगा, जिसमें आपको अच्छे तरीके से पढ़ने को मिलेगा। उसके बाद 2800 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी मिलेंगे। पहले थ्योरी में पढ़ना है, डिटेल में पढ़ना है, उसके बाद 2800 क्वेश्चन भी मिलेंगे इस बुक में। चक्षु पब्लिकेशन की 2023 की बुक है, अगर चाहिए लिंक DESCRIPTION में दे रहा हूँ। साथ में तैयारी करने के लिए प्रैक्टिस सेट भी चाहिए तो प्रैक्टिस सेट भी आप ले सकते हो। 3300 प्लस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे इसमें, और ये स्टडी गाइड है, दोनों ले सकते हो, लिंक मैं DESCRIPTION में दे रहा हूँ। ठीक है, अब आपको बताते हैं कि कब होगी SSC GD की भर्ती। सबसे पहले जो SSC GD की तरफ से सॉरी एसएससी की तरफ से जो कैलेंडर जारी किया गया है भर्तियों का, एसएससी की जो भर्तियां होंगी उसको चेक करते हैं कि उसमें कब कब भर्ती है। ठीक है, आपको सबसे पहले वो कैलेंडर दिखा देते हैं। दोस्तों ये रहा एसएससी की तरफ से जो कैलेंडर जारी किया गया है 2023-24 की भर्तियों का। ठीक है, तो सबसे ऊपर जो भर्ती बताई गई है ये SSC GD की बताई गई है 2022 वाली। ठीक है, ये तो भर्ती चल रही है। ठीक है, इसके बारे में हम बात नहीं करेंगे, हम न्यू भर्ती के बारे में बात करेंगे। दोस्तों इधर लगभग एसएससी की तरफ से जो भर्तियां ली जाएंगी लगभग 21 भर्तियां हैं, जिसमें दोस्तों बाकी जो भर्तियां हैं जैसे कि दिल्ली पुलिस, जो और भी जो एमटीएस की होती हैं, ठीक है, ये भर्तियों की जानकारी दी है इस 2023-24 के शेड्यूल में। इसमें इस कैलेंडर में कोई भी भर्ती नहीं है नई SSC GD की। लगभग ये जो फॉर्म डलेंगे, ये लास्ट भर्ती के जो फॉर्म है ये अक्टूबर तक है, अक्टूबर तक SSC GD लगभग नवंबर तक, नवंबर 2023 तक SSC GD की कोई डेट नहीं जारी की गई है। आप मान के चलिए जैसे कि आपकी भर्ती दिसंबर और जनवरी में आने के बहुत ही ज़्यादा चांस हैं। जो नेक्स्ट कैलेंडर आएगा एसएससी की तरफ से उसमें आपकी भर्ती आने के बहुत ज़्यादा चांस है और लगभग एक लाख तीस हज़ार पद आएंगे और नेक्स्ट कैलेंडर में पक्का आपकी डेट आएगी। लगभग आप मान के चलिए कि आपके दिसंबर जनवरी तक फॉर्म डलेंगे और लगभग लगभग अप्रैल के पास, अप्रैल 2024 के आसपास आपका एग्जाम होंगे। ठीक है, तो आप तैयारी बनाओ क्योंकि आज से ही पढ़ोगे तभी सिलेक्शन हो पाएगी। तो आप मान के चलिए जैसे ही नेक्स्ट कैलेंडर आएगा आपकी डेट आ जाएगी, तो नेक्स्ट कैलेंडर जल्दी आने वाला है। इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।